नेक्स्ट आपके पास है कि क्रेक्टरिस्टिक रूट्स तो हमें इसका प्रूफ ड्यूनिट्रिक्स का मत्तब क्या होगा यूनिट्रिक्स का सबसे पहले मेनिंग होगा कि A star into A किसके कोल आजाए आइडेंटिटिक एक्वल और्थोगनल मैट्रिक्स में क्या होता है कि A transpose into A किसके कोल आजाए आइडेंटिटिक एक्वल तो यहां पर हमें given क्या है कि A unitary मैट्रिक्स है मान लेते हैं कि lambda इसकी eigen value है मान लेते हैं कि lambda B eigen value of A A की eigen value lambda है हमें यह proof करना है कि जो यह eigen value है इसका जो modulus होगा वो 1 होगा ठीक है तो same procedure पर AX equal to lambda X लिखा हमने फिर आपने AX का pre-multipy वगेरा नहीं करेंगे हम इसमें AX star consider कर लिया that is lambda X का star consider कर लिया तो जब आप इसे solve करोगे तो यह बनेगा X star A star equal to lambda bar X star तो यह हमारे पास equation number 2 यह बनी और equation number 3 यह बनी from 2 and 3 हमारे पास क्या आएगा अगर हम 2 और 3 को multiply कर दें ठीक है मतलब 2 और 3 को multiply करें तो क्या बनेगा X star into A star into AX equal to lambda bar X star into lambda X ठीक है अब यहाँ से X star common निकल गया A star और A को एक साथ ले लो into X मतलब यह जो A star into A है इसको एक साथ consider कर लिया equal to यह किसके equal है lambda bar into lambda X star into X के equal ध्यान देने वाली बात यह कि इसकी value किसके equal होगी I के equal क्योंकि यह unitary matrix की property है तो X star into I into X equal to lambda bar lambda X star X तो यहाँ पे आपके पास क्या बनेगा इसे लिख सकते है mod lambda का square X star into X और यह बनेगा आपके पास X star X तो finally जब इसे जब इसे solve करेंगे तो आपके पास बनेगा 1 minus mod lambda का square X star X equal to 0 अब X being an eigen vector यह 0 नहीं हो सकता तो आपके पास 1 minus lambda square को ही 0 होना पड़ेगा तो इसका मतलब mod lambda square किसके को लागया 1 के equal और इसका मतलब mod lambda की value किसके को लागी 1 के equal hence आप यहाँ पे लिख सकते हो कि eigen values of an orthogonal matrix किसी भी orthogonal matrix की या unitary matrix की जो eigen values है उनका unit modulus होता है उनका क्या होते है unit modulus होते है तो यह आपके पास third theorem थी उसके बाद एक last हम करते है यह क्योंने क्या होता है झाल झाल झाल